नमस्कार साथियों, आप लोग देखते होंगे कि जो भी मंथ में यानी कि हर महीने जो भी घटनाएँ घटती हैं उनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो या स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो, या आप देखते हैं कि सेंट्रल लेवल पर तमाम एग्जाम होते रहते हैं, SSC, bank, Railway, और आप देखिए स्टेट लेवल पर भी आपके तमाम एग्जाम होते हैं। पटवारी शिक्षक के लिए होता है, टीचर्स के लिए, पुलिस के लिए होता है, एसआई के लिए होता है, पटवारी के लिए आप देखिए जेल प्रहरी के लिए होता है। तो आज की इस क्लास में हम लोग जून 2022 में जो भी घटनाएँ घटी हैं उनसे आपकी परीक्षाओं में किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उन क्वेश्चंस को एक एक करके देख लेंगे। और इससे पहले आप देखिए कि हम लोग मई तक की जो भी मंथ हैं आपके, जनवरी से लेकर मई तक, उनसे जितने भी क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में बन सकते हैं उन पर भी बात किए हुए हैं। और मंथली करंट अफेयर्स के नाम से आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी हुई है, उसमें सभी क्लासें आपको मिल जाएंगी। और 2021 का भी आप देखिए करंट अफेयर्स कवर किया हुआ है हर महीने का, तो वहां जाकर आप लोग देख सकते हैं। चलिए तो जून महीने के कौन से करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस बन सकते हैं उन्हें हम लोग एक एक करके देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष दुनिया भर में विश्व दुग्ध दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? दूध दिवस की बात हो रही है, विश्व दूध दिवस की बात हो रही है। ये आपका आ रहा है 31 मई, 23 मई, 1 जून, 2 जून। तो आप सभी जानते हैं कि 1 जून को, कब? 1 जून को आपका विश्व दूध दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो इसके बारे में भी याद रखिएगा। और आपको मालूम होना चाहिए कि यह दिवस 1 जून को दूध को डाइट में शामिल करने के लिए जागरूक करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। और विश्व दुग्ध दिवस को मनाने का जाने की शुरुआत 2001 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा की गई थी, जो संयुक्त राष्ट्र के विभाग खाद्य और कृषि संगठन द्वारा की गई थी। तो यहाँ दो संगठनों की बात हुई है, एक तो आप देखते हैं कि संयुक्त राष्ट्र की बात हुई है, और इस तरह के संगठनों से भी कई बार क्वेश्चंस पूछ लेता है। तो यूएन की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर आपको न्यूयॉर्क में देखने को मिल जाएगा, यूएसए में। और दूसरा है आपका खाद्य और कृषि संगठन, तो इसके बारे में भी याद रखिएगा, इससे भी क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो 16 अक्टूबर 1945 में फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी और रोम इटली में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। तो आप लोग पहले क्वेश्चन में सी ऑप्शन लगाएंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किसे सशक्त सीमा बल SSB का नया महा महानिदेशक नियुक्त किया गया है? बताइए इसमें।
Atlee Meghraj, P K Srivastava, S S L Thaosen, G S Mathur. तो याद रखिए इसमें आप लोग S L Thaosen, Thaosen, C option आपका बिल्कुल सही रहेगा। सी ऑप्शन कैसा रहेगा? बिल्कुल सही रहेगा। और सशक्त सीमा बल की बात करें तो आप देखते हैं कि उन्नीस सौ तिरसठ में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को आपको मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, जून दो जून 2022 को भारत के किस राज्य ने अपना नौवां स्थापना दिवस मनाया है? तेलंगाना, या आप देखिए मणिपुर, सिक्किम, उड़ीसा। तो आप सभी जानते हैं कि तेलंगाना 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से अलग करके बनाया गया था। किससे? आंध्र प्रदेश से। और आपको मालूम होना चाहिए कि आंध्र प्रदेश के बारे में अगर हम लोग बात करते हैं ना, तो भाषाई आधार पर गठित होने वाला पहला राज्यपाल राज्य है आपका आंध्र प्रदेश। और तेलंगाना की बात करें तो हैदराबाद इसकी राजधानी है। यहाँ आप लोग देखें तो विधानसभा में आपकी 119 सीटें हैं, विधान परिषद में 40 सीटें हैं, राज्यसभा में 7 सीटें देखने को मिलेंगी, लोकसभा में 17 सीटें हैं। और आप देखेंगे कि यहाँ 33 जिले हैं वर्तमान में, ठीक है। और के चंद्रशेखर राव यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और इसकी तेलंगाना की सीमा महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और आप देखेंगे छत्तीसगढ़ से लगती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। जब भी किसी राज्य का उल्लेख होता है तो उसके बारे में एक सामान्य जानकारी जरूर रख लिया करिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। कौन व्यक्ति, कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के नए महानिदेशक बने हैं? कौन व्यक्ति हाल ही में राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र के नए महानिदेशक बने हैं? श्रवण मेहता, लोकेश जांगिड़ और विशेष राजपूत, राजेश गैरा। तो याद रखिए इसमें राजेश गैरा होंगे। क्या होंगे? राजेश गैरा होंगे। नेशनल इंफॉर्मेशन सेंटर की बात करें तो 1976 में इसकी स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में आप लोगों को हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। तो इसमें क्या लगाओगे? डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रसिद्ध व्यक्तित्व पंडित भजन सोपोरी का 74 वर्ष की उम्र में इनकी डेथ हो गई है। वह थे लेखक थे, संतूर वादक थे, चित्रकार थे, अभिनेता थे। ये आखिर थे क्या? तो आप देखेंगे कि ये क्या थे, ये आपको देखने को मिलेगा संतूर वादक थे। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। क्या? बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, इसमें आप लोगों को देखने को मिलेगा। और पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था इन्हें। और आप देखेंगे पद्मश्री पुरस्कार की बात करते हैं तो आपको मालूम होगा कि पहली बार उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुआ था। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा।
पंडित सोपोरी हमारे देश के इकलौते क्लासिकल म्यूजिशियन हैं जिन्होंने संस्कृत, अरबी समेत देश की लगभग हर भाषा में करीब चार हज़ार से ज़्यादा अधिक गीतों के लिए म्यूजिक कंपोज किया है इन्होंने। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और आप देखिए कि 22 जून दो उन्नीस सौ अड़तालीस को श्रीनगर में इनका जन्म हुआ था और 2 जून 2022 में इनका गुरुग्राम में इनका, इनकी डेथ हुई है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, 2 जून 2022 में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रति वर्ष विश्व साइकिल दिवस जून महीने की किस तारीख को मनाते हैं? साइकिल दिवस। और आप देखिए कि साइकिल के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए ये कम से कम आप फिट तो रहें। 1 जून, 2 जून, 3 जून या 4 जून, तो 3 जून को आपका विश्व साइकिल दिवस मनाते हैं। और आप देखिए कि साइकिल चलाने से आप देखते हैं सेहत और पर्यावरण को दोनों को फायदा होता है। और ध्यान रहे कि दिवस को 2018 में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 3 जून को विश्व साइकिल दिवस के तौर पर घोषित किया था। और साइकिल पहले तो आप देखिए साइकिल ही चलती थी, अब आप देख रहे हैं गाड़ी, मोटरसाइकिल, कार चलने लगी। कौन व्यक्ति हाल ही में फेसबुक की पेरेंट कंपनी मेटा के नए मुख्य परिचालक अधिकारी बने हैं? Albert Kinzoz, Joy Meredith, Mike Bright, Xavier Olivan. तो वैसे तो आप लोग फेसबुक पर सभी लोग होंगे, आप सभी जानते हैं। और फेसबुक, फेसबुक को नया नाम दे, भी दे दिया गया मेटा। तो इसमें आप देखेंगे जेवियर ओलिवन, यानी कि डी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा। और आप देखिए कि फरवरी 2004 में इसकी स्थापना हुई थी। मार्क जुकरबर्ग का नाम आप लोग सुने हैं, वही इसके सीईओ है। कैलिफोर्निया यूएसए में आपको हेडक्वार्टर देखने को मिल जाएगा। तो फेसबुक के बारे में ज़रूर याद रखा करिएगा। मुझे लगता है कि सभी आजकल उपलब्ध हैं यहाँ, और इसके लिए आप देखिए भारी भरकम कुछ नहीं चाहिए होता है, बड़े आसान नहीं होता है इस पर अकाउंट बनाना। किस भारतीय मूल की महिला छात्रा ने प्रतिष्ठित स्पेलिंग, स्पेलिंग बी प्रतियोगिता 2022 जीती है? निर्मला राय या अंजुम, अंजुम शर्मा, या आप देखिए हरिन, हरिनी लोगन, देवगी, देवकी मुसल। तो आप देखिए कि हरिनी लोगन ने, अमेरिकी छात्रा ने, भारतीय मूल की हैं, इन्होंने स्पेलिंग बी प्रतियोगिता 2022 जीती है। देखिए भारतीय मूल कहने का मतलब होता है कि इनके माता-पिता, दादा-दादी में से संबंध किसी परिवार के किसी मेंबर का संबंध यहाँ से रहा है, भारत से रहा है। ठीक है, भारत के किस राज्य में दुनिया का पहला लिक्विड मिरर टेलीस्कोप स्थापित किया गया है?
झारखंड, बिहार, उत्तराखंड, हरियाणा। तो आपको मालूम होना चाहिए कि उत्तराखंड में ये स्थापित किया गया है। और उत्तराखंड की बात करते हैं तो आप सभी को मालूम है कि उत्तर प्रदेश से अलग करके बनाया गया था उत्तराखंड। पुष्कर सिंह धामी अभी वर्तमान में यहाँ के मुख्यमंत्री साहब हैं। क्या है, मुख्यमंत्री साहब हैं, चीफ मिनिस्टर हैं। 9 नवंबर सन 2000 में इसे राज्य बनाया गया था। और आप देखेंगे अभी वर्तमान में 13 जिले हैं यहाँ। यहाँ की राजभाषा आपको हिंदी, संस्कृत देखने को मिलेगी। क्षेत्रफल यहाँ का तिरपन हजार चार सौ तिरासी किलोमीटर है। जनसंख्या घनत्व देखें तो एक सौ नवासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे 70 सीटें हैं, राज्यसभा में 3 सीटें हैं, लोकसभा में 5 सीटें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। और इसकी सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा चाइना और नेपाल से लगती है और राज्यों में हिमाचल प्रदेश और उत्तर प्रदेश से इसकी सीमा लगती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा उत्तराखंड की। और नैनीताल में, उत्तराखंड के नैनीताल में दुनिया की पहली इंटरनेशनल लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का संचालन शुरू हुआ है। और इस टेलीस्कोप का उपयोग सितारों, अंतरिक्ष मलबे और उपग्रहों जैसे खगोलीय पिंडों का अध्ययन करने के लिए किया गया है। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, दिल्ली सरकार ने हरिजन शब्द की जगह किस शब्द को काम में लेने का निर्णय लिया है? गांधी, अंबेडकर, शिवनंदन, कुशवाहा। तो इसमें अंबेडकर होगा। और आप सभी जानते हैं कि अंबेडकर साहब की बात करें तो आप सभी जान को मालूम होगा कि भीमराव रामजी अंबेडकर की बात होती है। और इनका जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था और 6 दिसंबर 1956 में इनकी डेथ हुई थी। और आपको मालूम होगा कि इनके बारे में कि ये संविधान के पिता भी आप लोग इन्हें कहते हैं, सबसे पढ़े लिखे व्यक्ति थे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष विश्व पर्यावरण दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? ये क्वेश्चन देखिए हर परीक्षा में पूछ लेता है। 5 जून, 6 जून, 3 जून, 7 जून। तो 5 जून को आप देखते हैं कि विश्व पर्यावरण दिवस आपका मनाया जाता है। विश्व पर्यावरण, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की बात हो रही है। और आप देखिए पर्यावरण के प्रति आपकी जागरूकता रहे और इसलिए आप देखिए पर्यावरण को शुद्ध बनाए रखें, लोगों को जागरूक रखें। और इस साल की थीम ओनली वन अर्थ यानी केवल एक पृथ्वी रखी गई है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। किस यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की नई प्रबंध, प्रबंध निदेशक एमडी के रूप में नियुक्ति की गई है? M K Jyotishi, A Mani Mekalai, K K Anjali, B K Upadhyay. तो याद रखिए एम ए मनी मेखलाई उसमें होंगी। और यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो आप देखेंगे इसकी स्थापना 11 नवंबर 1919 में मुंबई में हुई थी। इसका हेडक्वार्टर भी मुंबई में देखने को मिलेगा। इसमें आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किस टेनिस खिलाड़ी ने फ्रेंच ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता है? Casper Ruud, Novak जोकोविच, Rafael Nadal, Daniil Medvedev. तो आप देखेंगे राफेल नडाल ने जीता है फ्रेंच ओपन। और राफेल नडाल की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि स्पेन के हैं, तो तीन जून उन्नीस सौ छियासी में इनका जन्म हुआ था, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ये 1800 द फ्रेंच ओपन की बात करें तो आप देखिए टेनिस से जुड़े हुए हैं, टेनिस से जुड़ा हुआ है। अठारह सौ इक्यानवे में हुआ था इसकी स्थापना। दिए गए आई आई एफ अवार्ड 2022 में किसे बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है? पंकज त्रिपाठी, वरुण धवन, विक्की कौशल, आमिर खान को। बताइए। तो इसमें विक्की कौशल को दिया गया है अफो आईफा अवार्ड। तो ये भी आप रखिएगा। फर्स्ट अवार्ड 2000 सन 2000 में दिया गया था, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, विक्की कौशल, सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा इसमें। विक्की कौशल एक एक्टर है ना। अंतर्राष्ट्रीय भारतीय फिल्म अकादमी पुरस्कार की बात हो रही है। ये आप देखेंगे कि और इसके अलावा कीर्ति सेनन को बेस्ट एक्ट्रेस के अवार्ड से नवाजा गया है। और आईफा का ये बाईसवां सीजन था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तीन जून, पाँच जून, छः जून, सात जून। तो सात जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस के रूप में मनाया जाता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, विश्व खाद्य दिवस के रूप में। और आप लोगों को बता दूं कि सात दिवस को दुनिया भर में, सात जून को दुनिया भर में लोगों को सुरक्षित और पौष्टिक भोजन के प्रति जागरूकता उद्देश्य के उद्देश्य से मनाया जाता है। और इस वर्ष की थीम रखी गई safe safer food better health, यानी सुरक्षित भोजन बेहतर स्वास्थ्य रखी गई है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। और थीम से भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लेता है, आप देखते होंगे। सात जून को भी आप लोगों को याद रखना होगा इसके बारे में।
अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, बजराम बेगच किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? ए पोलैंड, अल्बानिया, ऑस्ट्रेलिया, माफ करिए ऑस्ट्रिया या रोमानिया। तो ये बने हैं अल्बानिया के। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ये उत्तरी उत्तर पूर्व यूरोप में आपको देखने को मिलेगा अल्बानिया। तिराना इसकी राजधानी है, ये भी आप लोग याद रखिएगा, यूरोप में पड़ता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन व्यक्ति हाल में अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्थान के नए चेयरमैन बने? वरुण पादुकोण, सतीश पाई, मनीष चावला, अरविंद घोषाल। तो इसमें सतीश पाई होंगे। बी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। अंतर्राष्ट्रीय एल्यूमिनियम संस्थान की बात हो रही है इसमें, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, वैश्विक पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में 180 देशों में भारत का कौन सा स्थान रहा है? सड़सठवा, एक सौ सड़सठवा, एक सौ छिहत्तरवा, एक सौ अठहत्तरवा, एक सौ अस्सीवा। तो इसमें कैसा रहा है बताइए? 180 बार रहा है। अब आप लोगों को एक और बात बता देता हूं, वैश्विक पर्यावरण पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक की बात हो रही है, इसमें भारत 180वें स्थान पर रहा है 2022 में। और आप देखिए 180 देशों ने भाग लिया था। तो आप लोगों को ये समझ लेना चाहिए कि आपकी क्लास में मान लीजिए 180 बच्चे हैं और किसी का नंबर आप देखिए कि 180वां आता है नीचे से, तो आप समझिए कि उसकी स्थिति क्या है, बहुत बुरी ही कहेंगे आप लोग। तो यही आप लोग याद रखिएगा। पर्यावरण, स्वास्थ्य, पारिस्थितिकी तंत्र, जीवन शक्ति, जलवायु परिवर्तन, इन सबको ध्यान में रखा जाता है। और 2020 में आप देखेंगे भारत स्कोर था एक सौ अड़सठवां स्थान था। और आप देखिए कि हम लोग पाकिस्तान, बांग्लादेश, वियतनाम, म्यांमार से भी पीछे पड़े हुए हैं। तो ये सब बातें याद रखनी चाहिए हमें। सोच लिए। डेनमार्क आप देखिए कि टॉप पर है आपका, ये भी आप लोग याद रखिए, और नीचे से टॉप हम लोग कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? विश्व वर्ल्ड ओशियन डे 4 जून, आठ जून, सात जून, नौ जून, बताइए किस दिन मनाते हैं आप लोग? तो ये मनाता है आठ जून को मनाया जाता है। बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। और आपको मालूम होना चाहिए कि आठ जून को दुनिया भर में लोगों को महा महासागरों के प्रति जागरूक करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। और पर्यावरण, हम महासागर हमारी पृथ्वी पर ना जीव सिर्फ जीवन का प्रतीक है, बल्कि पर्यावरण संतुलन में प्रमुख भूमिका भी अदा करता है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन व्यक्ति हाल में अश्विनी भाटिया की जगह एसबीआई के नए प्रबंध निदेशक बने हैं? आलोक कुमार चौधरी, नवीन कुमार सिन्हा, राजेश कुमार ठाकुर, अशोक कुमार जांगिड़। ये आप देखेंगे आलोक कुमार चौधरी होंगे। ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब एसबीआई की बात कर लेते हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात हो रही है। और आप सभी जानते हैं कि इस तरह के क्वेश्चंस भी कई बार पूछ लेता है। एक जुलाई 1955 में इसकी स्थापना हुई थी। और आप देखेंगे इसका हेडक्वार्टर आपको कहाँ देखने को मिलेगा? बम्बई में देखने को मिलेगा, मुंबई में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, मशहूर महिला खिलाड़ी मैताली राज किस अंतर्राष्ट्रीय खेल से संन्यास लेने की घोषणा की है? क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल या बैडमिंटन? तो आप सभी जानते हैं कि क्रिकेट से जुड़ी हुई हैं। किससे? मैताली राज क्रिकेट से जुड़ी हुई हैं। हमारे देश की महिला खिलाड़ी हैं, अच्छा खेलती हैं, आप सभी जानते हैं। और इस उन्नीस सौ निन्यानवे में महिला वनडे में डेब्यू करने वाली मैताली राज ने तेईस साल के इंटरनेशनल करियर पर पूर्ण विराम लगाने की घोषणा की है। और एक दस हजार से ज़्यादा रन बनाए हैं इन्होंने, सोचिए टीम इंडिया के लिए। कौन ड्रोन नीति तैयार करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? ड्रोन नीति, ड्रोन नीति। हिमाचल, अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश। तो इसमें आप देखेंगे हिमाचल प्रदेश बना है। और वैसे हिमाचल प्रदेश की बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा चाइना से लगती है। किससे? चाइना से लगती है। और 25 जनवरी 1971 को इसे राज्य बनाया गया था। और आप देखेंगे इसका क्षेत्रफल पचपन हजार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। बारह जिले देखने को मिलेंगे। यहाँ की राजभाषा हिंदी है, संस्कृत यहाँ की भाषा भी है। और आप देखेंगे जयराम ठाकुर अभी वर्तमान में यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। विधानसभा में अड़सठ सीटें हैं, राज्यसभा में तीन सीटें हैं, लोकसभा में चार सीटें आपको देखने को मिलेगी यहाँ। अगला क्वेश्चन है, विश्व प्रतिवर्ष विश्व बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? World day against child labour ग्यारह जून, बारह जून, तेरह जून, चौदह जून। तो आप सभी जानते हैं कि ये बारह जून को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? बारह जून को मनाया जाता है।
और आप देखिए कि इस दिवस को मनाने का उद्देश्य यही कि चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों से श्रम ना कराकर उन्हें शिक्षा दिलाने और उन आगे बढ़ाने के लिए लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। इसकी शुरुआत दो सन 2002 में हुई थी। राष्ट्रीय जो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन है ना, इसने की थी। और अंतर्राष्ट्रीय इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो 1919 में इसकी स्थापना हुई थी। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और आप देखिए शिक्षा की बात होती है, कई ऐसे देश हैं दुनिया में जो आप देखिए कोई भी शिक्षा आपको पढ़नी हो, कोई भी इंजीनियरिंग करनी हो, कोई भी आप देखिए मेडिकल की पढ़ाई करनी हो, डॉक्टरी की पढ़ाई करनी हो, फ्री दी जाती है। हमारे देश में आप देखिए बड़ी मोटी रकम रखी जाती है। और सरकारी स्कूलों में जो फी जो पढ़ाई होती है वो आप सभी जानते हैं कि कितनी अच्छी होती है। तो बारह जून को आप लोग लगाएंगे इसमें। कौन भांग से प्रतिबंध हटाने वाला पहला एशियाई देश बना है? बांग्लादेश, नेपाल, भारत, थाईलैंड। तो आपको बता दूं कि थाईलैंड मला है, बौद्ध देश माना जाता है थाईलैंड को। बैंकॉक इसकी राजधानी है, ठीक है, एशिया में ही पड़ता है। जानवरों के लिए भारत की पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन लॉन्च हुई है, जिसका नाम क्या है? एनोप्लेक्स, एनोकोवैक्स, एमीमैक्स, एपेहेक्स। या आप देखेंगे एनोकोवैक्स, यानी कि बी ऑप्शन बिल्कुल सही रहेगा इसमें। लेकिन एक सभी आप देखते हैं कि एक बड़ा लंबा समय कोरोना महामारी ने खा लिया है लोगों का, और लाखों लोग आप देखिए प्रभावित भी हुए। ICR national research centre in Queens है, कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जानवरों के लिए ये वैक्सीन बनाई है इसने, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस आरबीएल बैंक के नए एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया? आरबीआई बैंक में भी आप लोग अकाउंट खुलवाते होंगे। आरबीएल एस ज्योतियारा ज्योतिरादित्य, एम के स्वामीनाथन, आर सुब्रमण्यम कुमार और एक है आपकी के के वेणुगोपाल। तो आर सुब्रमण्यम कुमार हैं इसमें। और आरबीएल बैंक की बात करें तो आपको मालूम होना चाहिए कि इसकी स्थापना अगस्त 1943 में हुई थी। मुंबई में हेडक्वार्टर इसका देखने को मिलेगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष विश्व रक्तदाता दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? बारह जून, चौदह जून, पंद्रह जून, तेरह जून। तो आपको मालूम होना चाहिए कि चौदह जून को मनाया जाता है। और देखिए विश्व रक्तदाता दिवस की अगर हम लोग बात करें तो एक तरह से आप देखिए आप लोग भी दान करते रहा करिएगा, इसमें कोई नुकसान नहीं होता है, अच्छी बात होती है। कई लोगों की आप देखिए जान भी बच जाती है। और चौदह जून को रक्तदान से संबंधित भ्रांतियों से लोगों को जागरूक करने के उद्देश्य से मनाया जाता है। और इस दिवस की थीम रहती है Donating blood is an act of solidarity, join join the effort and save lives. यानी रक्तदान करना एकजुटता का कार्य और प्रयास में शामिल हो और जीवन बचाएं। कई लोगों को आप देखिए खून की जरूरत पड़ती रहती है, तो ये आप लोग याद रखिए। कौन शतरंज खिलाड़ी भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? मनीषा लांबा, राहुल श्रीवास्तव, आरोग्य सिंह, ऋषभ मावी। तो ये राहुल श्रीवास्तव होंगे, ठीक है, तेलंगाना के हैं। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन राज्य हाल ही में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 का विजेता बना है? हरियाणा, महाराष्ट्र, पंजाब या पंजाब या कर्नाटक? तो आपको बता दूं कि ये आपका बना है हरियाणा। क्या? हरियाणा। एक नवंबर 1966 में हरियाणा को राज्य बनाया गया था। चंडीगढ़ इसकी राजधानी है। और आप देखेंगे कि यहाँ 22 जिले आपको देखने को मिलेंगे। मनोहर लाल खट्टर यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। विधानसभा में 90 सीटें हैं, राज्यसभा में 5 सीटें हैं, लोकसभा में 10 सीटें आपको देखने को मिलेंगी यहाँ। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। क्या? हरियाणा, हरियाणा, ठीक है। किस पुरुष क्रिकेटर को मई 2022 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है, बताइए। तो ए आप देखेंगे Wanindu Hasaranga, David Miller, Angelo Mathews, Temba Bavuma. तो याद रखिए इसमें एंजेलो मैथ्यूज होंगे, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आईसीसी की मतलब होता है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की बात हो रही है। 15 जून 1909 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर दुबई, यूनाइटेड अरब अमीरात में देखने को आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन है हमारा, प्रथम महान भारतीय व्यक्ति हरिचंद का उनहत्तर वर्ष की उम्र में डेथ हो गई है। ए हरिचंद किस खेल से जुड़े हुए थे? धावक थे, गायक थे या लेखक थे, पत्रकार थे? तो ये धावक थे। क्या थे? धावक थे। और एक बात और इनके बारे में आपको बता दूं कि इस तरह के खिलाड़ी जब भी चर्चा में रहते हैं तो उनके बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग जरूर रखा करिएगा, ठीक है। और लंबी दूरी के महान धावक और दो बार के ओलंपिक रहे ये, और 1976 से 1980 के ओलंपिक गेम्स में भारत का प्रतिनिधित्व भी किया उन्होंने। और उन्होंने एशियन गेम्स 1978 में भारत को दो गोल्ड मेडल भी दिलाए थे, ठीक है। इंडियन रनर थे। एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरपन में इनका जन्म हुआ था और उन तेरह जून 2022 में इनकी डेथ हो गई। अर्जुन अवार्ड से भी इन्हें सम्मानित किया गया था। किसे? अर्जुन अवार्ड से। तो ये भी याद रखिएगा। अब आपके मन में अर्जुन अवार्ड की बात हो गई होगी तो पहली बार आप देखिए उन्नीस सौ इकसठ में दिया गया था अर्जुन अवार्ड।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन सिगरेट पर चेतावनी छापने वाला दुनिया का पहला देश बना है? और देखिए चेतावनी होती है फिर भी आप देखते हैं लोग पीते हैं, आप सभी जानते हैं इस बात को। इसमें आप देखिए नाइजीरिया, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, नेपाल, क्या होगा? तो इसमें आप देखिए कनाडा होगा। ओटावा इसकी आप देखिए कैपिटल है और यहाँ का सबसे बड़ा शहर आपको टोरंटो देखने को मिलेगा। ये आपको अमेरिका, उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में देखने को मिलेगा ये, ठीक है। केंद्र सरकार ने भारतीय सेना में चार साल हेतु युवाओं की भर्ती करने के लिए कौन सी योजना लॉन्च की है? हिम्मत बल योजना, अग्निपथ योजना, भारत वंश योजना, युवा सेना योजना। तो आप सभी जानते हैं अग्निपथ योजना, और इसको लेकर कई आप देखिए समस्याएं भी हैं कि चार साल बाद इनका क्या होगा, समझ रहे हैं आप लोग। अग्निपथ योजना तीनों सेनाओं में लेकर वायुसेना, थल सेना और जल सेना में, ठीक है। चलिए तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, किन दो शहरों में के बीच भारत गौरव योजना के तहत देश की पहली प्राइवेट ट्रेन संचालित की गई है? ये मथुरा से रायपुर, कोयम्बटूर से शिरडी, अयोध्या से जयपुर, भोपाल से मुंबई। ये आप देखिए कहाँ से कहाँ की गई है, तो आप देखिए कोयम्बटूर से शिरडी, यानी कि बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। आईएमडी द्वारा जारी वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? आईएमडी के द्वारा ये जारी किया गया है, ठीक है। तो आप देखिए पैंतीसवां, सैंतीसवां, इकतालीसवां, छियालीसवां, तो हमें सैंतीसवां स्थान मिला है, हमें सैंतीसवां स्थान मिला है, समझ सकते हैं सैंतीसवां। और इंस्टीट्यूट फॉर मैनेजमेंट डेवलपमेंट की बात हो रही है, ठीक है। और वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मकता सूचकांक ए वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स 2022 भारत को सैंतीसवां स्थान मिला है और पिछले वर्ष इस सूचकांक में भारत को तैंतालीसवां स्थान था। इस प्रकार भारत छह अंकों की छलांग लगाते हुए अच्छा प्रदर्शन किया है और जब हम लोग टॉप पर रहेंगे तब और अच्छा मानेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन भारतीय व्यक्ति अमेरिकी टेलीकॉम कंपनी वेरिजॉन के नए सीईओ बने हैं? नीतेश्वर खन्ना और आप देखिए सौम्या नारायण संपत और अतुल महेश्वरी, दीप दयाल चावला। तो ये आप देखेंगे सौम्या सौम्य नारायण संपत, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। इसमें क्या लगाओगे? B option. वेरिजॉन की बात करें तो वायरलेस कैरियर कंपनी की बात हो रही है और इसकी स्थापना चार अप्रैल दो हज़ार सन 2000 में हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगी, अमेरिकी कंपनी है।
किस भारतीय प्रेस परिषद के नए अध्यक्ष बने हैं? Justice B Gopala Gowda, justice Shiv Kirti Singh, justice Ranjana Prakash Desai, justice Pinaki Chandra Ghosh. तो इसमें याद रखिए जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई। आप लोगों को बताना है पिनाकी चंद्र घोष कौन थे, इनके बारे में जरूर बताइएगा, ठीक है। और भारतीय प्रेस प्रेस परिषद के अध्यक्ष बने हैं ये। और प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की बात करें तो 4 जुलाई 1966 में इन इसका स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। प्रतिवर्ष विश्व शरणार्थी दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? वर्ल्ड रिफ्यूजी रिफ्यूजी डे की बात हो रही है, रिफ्यूजी। 18 जून, 20 जून, 22 जून, 24 जून। तो 20 जून को आप लोग देखेंगे आपका रिफ्यूजी डे मनाया जाता है, विश्व शरणार्थी दिवस। और शरणार्थियों के साहस और शक्ति को सम्मानित करने के उद्देश्य से मनाया जाता है, क्योंकि शरणार्थी लोग आंतरिक हिंसा और अन्य कारणों से अपने देश को छोड़कर अन्य देशों में शरण शरण लेने के लिए मजबूर रहते हैं। हमारे दिल्ली के आसपास देखिए आप लोग, बांग्लादेश से आए हुए हैं, पाकिस्तान से आए हुए हैं, अफगानिस्तान से आए हुए हैं, म्यांमार से आए हुए हैं, चाइना से आ जाते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के तट पर दुनिया का सबसे बड़ा पौधा खोजा गया जिसका नाम क्या है? एलिजो एलिजोदा देश सेनिफेरा, पॉसिडोनिया डोनिया ऑस्ट्रेलिस, लूस ल्यूसेकरा पेटीपोटियम, आर्थोपेडिक ऑस्ट्रेलिस। तो याद रखिए इसमें पोसिडोनिया ऑस्ट्रेलिस, बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है, बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि कैनबेरा इसकी राजधानी है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप भी आप लोग सुने होंगे। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, गुस्तावो पेट्रो किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? बोलीविया, कोलंबिया, ब्राजील, इक्वाडोर। कहाँ के बने हैं? तो एक कोलंबिया के बने हैं। कहाँ के? कोलंबिया के। कोलंबिया दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में देखने को मिलेगा आपको। बोगोटा इसकी राजधानी है, ठीक है। ये दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में देखने को मिलेगा आपको देश। 21 जून 2022 को दुनिया भर में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया है? आप सभी जानते हैं 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस के रूप में मनाते हैं। ये कौन सा था? तीसरा, चौथा, आठवां, तो आठवां था ये। कैसा था? आठवां था, ठीक है। और आपको मालूम है कि इस दिवस, इस बार की थीम रखी गई है योगा फॉर ह्यूमैनिटी, यानी कि मानवता के लिए योगा। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस के रूप में। अब बात आती है कि पहली बार ये कब मनाया गया था, तो 11 दिसंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र ने संयुक्त चौदह को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अपने भाषण से की थी और जिसे उन्होंने कहा था कि इसे मनाया जाएगा। 21 जून 2015 को पहली बार मनाया गया था ये, ठीक है। तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा और इससे बहुत फ़ायदा भी होता है, आप लोग भी किया करिएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, किसे संयुक्त राष्ट्र में भारत की अगली स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया है? ललिता बर्मन, रुचिका कंबोज, ज्योति ओझा, मीनाक्षी राव। तो आप देखेंगे कौन बनी है, रुचिरा कंबोज। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही रहेगा इसमें। अगला क्वेश्चन है, कौन एनडीए की परीक्षा पास करने वाली पहली पहली छात्रा बनी है? वनीता चौधरी, कोमल जाखड़, सनन ढाका, निधि गढ़वाल। तो सनन ढाका। और आपको बता दूं आजकल तो आप देखिए महिलाएं लड़कियां किसी क्षेत्र में कम नहीं है, ये आप सभी बेहतर जानते हैं, ठीक है। अब वो समय ख़त्म हो गया जब आप कमज़ोर समझते थे उन्हें। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? 20 जून को, 22 जून को, 23 जून को, 24 जून को। तो आप देखते हैं कि कब मनाया जाता है, ये मनाया जाता है 23 जून को। 23 जून को आपका नेशनल एक तरह से अंतर्राष्ट्रीय विधवा दिवस के रूप में आप लोग इसे मनाते हैं, ठीक है। और आप देखिए कि 23 जून को विधवा महिलाओं की समस्याओं के प्रति समाज में जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से मनाया जाता है। इस बार की थीम रखी गई है आदर्श महिला आदर्श समस्याएं, ठीक है। और आप देखिए कि हमारे देश में आप देखिए कितना पुरानी पद्धति सोच रखते हैं, तो इससे भी छुटकारा पाने के लिए और दुनिया भर में आप देखिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट महासंघ की पहली महिला अध्यक्ष बनी है? A Mithali Raj, Ellyse Perry, Katherine Brunt और लिसा स्टालेकर। तो लिसा स्टालेकर होंगी। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर्स महासंघ की बात हो रही है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसके बारे में। 15 जून 1909 में इसकी स्थापना हुई थी। किस देश से संबंधित महिला क्रिकेटर रोमिली थर ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लिया है? बांग्लादेश, इंग्लैंड, भारत या पाकिस्तान? तो आप देखें ये भारत की है, क्या है? भारत की है, महिला क्रिकेटर हैं।
और 2018 में ऑस्ट्रेलिया की महिला टीम के खिलाफ अपना अंतिम अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला था इन्होंने। और 27 जनवरी 2003 को इंग्लैंड के खिलाफ वनडे में मैच से डेब्यू किया था इन्होंने। कौन व्यक्ति हाल में राष्ट्रीय जांच एजेंसी के एनआईए के नए प्रमुख के रूप में बने हैं? और आप देखिए एनआईए काफ़ी चर्चा में भी रहता है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी, जिसे आप लोग इन नेशनल इन्वेस्टिगेशन इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के नाम से भी जानते हैं। इकतीस दिसंबर 2008 में इसकी स्थापना हुई थी। और आप देखिए नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा इसका, ठीक है। तो ये भी आप लोग बिमलेश प्रजापत, दिनेश गुप्ता, दिनकर गुप्ता और अरविंद पुनिया, दिनकर गुप्ता होंगे इसमें, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, कौन व्यक्ति हाल ही में खुफिया ब्यूरो IB के नए प्रमुख के रूप में नियुक्त हुए हैं? किसके? IB के रूप में। या आप देखें आशीष मित्तल, भूपेंद्र चौधरी, वरुण जाखड़, तपन डेका। तो इसमें आप देखेंगे तपन डेका होंगे, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। भारत की आंतरिक खुफिया एजेंसी है ये। अठारह सौ सतासी में इसकी स्थापना हो गई थी। कौन व्यक्ति हाल में नीति आयोग के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किए गए हैं? सीईओ नियुक्त किए गए हैं। और नीति आयोग आप देखिए योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके आया हुआ था। और आपको कब आया था ये? एक जनवरी 2015 में, ठीक है। तो इसमें कौन सीईओ बने हैं? रमना रमानाथ रमानाथ त्रिपाठी, विनीत जिंदल, परमेश्वरम अय्यर, प्रभुदेवा श्रीधर। तो परमेश्वरन अय्यर होंगे इसमें, सी ऑप्शन। ये सीईओ हैं अब आपके मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं नीति आयोग के। किस क्रिकेट टीम ने हाल ही में पहली बार रणजी ट्रॉफी का खिताब जीता है? गुजरात, मध्य प्रदेश, सौराष्ट्र या राजस्थान? तो आप देखेंगे कि ये मध्य प्रदेश ने जीता है। और मध्य प्रदेश की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि एक नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। आगे चलकर आप सभी जानते हैं कि एक नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बना था। और आपको मालूम होगा कि जब तक छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था, सबसे बड़ा राज्य था आपका देखिए मध्य प्रदेश क्षेत्रफल में। अब दूसरे नंबर पर आता है, पहले पर राजस्थान है। और यहाँ विधानसभा में आप देखिए आपकी 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 29 सीटें हैं। भोपाल इसकी राजधानी है, शिवराज सिंह चौहान वर्तमान मुख्यमंत्री हैं। छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, पांच राज्यों से इसकी सीमा लगती है। तो ये भी आप लोग याद रखिए। कौन टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में विकेट लेने वाली पहली भारतीय बन चुके हैं? याद देखिए कि हार्दिक पांड्या, ऋषभ पंत, दीपक हुड्डा, हार्दिक पांड्या, शिखर धवन। तो इसमें हार्दिक पांड्या होंगे, ठीक है।
टी मैच में विकेट लेकर ऐसे पहले भारतीय कप्तान कप्तान क्रिकेटर बने हैं। आयरलैंड के ओपन पोल स्टर्लिंग को आउट करके इन्होंने हासिल की है, ठीक है, सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। कौन व्यक्ति हाल ही में केंद्रीय प्रत्यक्ष कर सीबीडीटी के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त हुए हैं? आसिफ खान, रविंद्र गौतम, लोकेश जैन, नितिन गुप्ता। नितिन गुप्ता बने हैं इसमें। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड की बात हो रही है, ठीक है, इसके बारे में भी याद रखिएगा। सीबीडीटी उन्नीस सौ chairperson of the central board of direct tax taxes उन्नीस सौ चौंसठ में इसकी स्थापना हुई थी, ठीक है। चलिए अगले चल आगे क्वेश्चन चलते हैं। कौन न्यायमूर्ति दिल्ली हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं? के जी बालाकृष्णन, एम फातिमा बीबी, सतीश चंद्र शर्मा, फतेह सिंह। सतीश चंद्र शर्मा बने हैं। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। एक आप देखते हैं कि हमारे देश में हाई कोर्ट होते हैं, फिर आप लोग क्या देखते हैं, ऊपर और जाएंगे आप लोग तो आप लोगों को सुप्रीम कोर्ट देखने को मिलेगा। दिल्ली हाई कोर्ट ऑफ दिल्ली की बात करें तो इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ छियासठ में इसकी स्थापना हुई थी। और आप सभी को बता दूं कि अगर हम लोग सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो हमारी सर्वोच्च अदालत है। और आपको मालूम होगा कि अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ पचास में इसकी स्थापना हो गई थी। और एक बात और आपको मालूम होगा कि संविधान के अनुच्छेद एक सौ चौबीस के तहत आप लोग देखते हैं कि संवैधानिक संस्था है सुप्रीम कोर्ट भी आपकी, ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। हाई कोर्ट से भी क्वेश्चंस कई बार देखते हैं आप लोग, पूछ लेता है। आपके राज्य का हाई कोर्ट कहाँ है, इसकी मुख्य ब्रांच कहाँ है, आप लोग बताइए, कब इसकी स्थापना हुई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारे सामने, प्रतिवर्ष राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस की बात हो रही है, उनतीस जून, तेईस जून, और आप देखेंगे एक, एक जुलाई, दो जुलाई। ये कब मनाया जाता है? उनतीस जून को मनाया जाता है। कब? उनतीस जून को आपका राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस के रूप में आप लोग मनाते हैं।
और इस दिवस को प्रतिवर्ष प्रख्यात सांख्यिकी विद दिवंगत प्रशांत चंद महालनोबिस के जन्मदिन के रूप में मनाते हैं। और इसका उद्देश्य आप देखिए रोजमर्रा की जिंदगी में और रोज योजना विकास की प्रक्रिया में सांख्यिकी के महत्व को प्रति लोगों को जागरूक करना है। प्रशांत चंद्र महाल महाल महालनोबिस की बात करें, पीसी महालनोबिस की, तो आप देखेंगे 29 जून अठारह सौ तिरानवे में कोलकाता में इनका जन्म हुआ था। 28 जून उन्नीस सौ बहत्तर में इनकी डेथ हो गई थी। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। एकनाथ शिंदे भारत के किस राज्य के नए मुख्यमंत्री बने हैं? और आप देखिए ये राज्य काफ़ी चर्चा में रहा, उठापटक होता रहा। आपने देखा होगा कि महाराष्ट्र में बड़ी उठापटक चली। कहाँ के महाराष्ट्र के बने हैं। पहले एकनाथ शिंदे की जगह उद्धव ठाकरे हुआ करते थे, लेकिन आपने देखा है कि उद्धव ठाकरे के ही विधायक ये बीजेपी के साथ मिलकर एकनाथ शिंदे मुख्यमंत्री बन बैठे। एक मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था महाराष्ट्र को, और यहाँ 36 जिले देखने को मिलेंगे। विधानसभा में दो सौ अट्ठासी सीटें हैं, विधान परिषद में अठहत्तर सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें आप लोगों को देखने को मिल जाएंगी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, केतनजी ब्राउन जैक्सन किस देश की सुप्रीम कोर्ट की पहली श्वेत महिला जज बनी है? ये आप देखें जापान, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस या अमेरिका। तो आप देखेंगे अमेरिका की बनी है। कहाँ की बनी है? अमेरिका की बनी है। और आप सभी जानते हैं इसकी करेंसी यूनाइटेड डॉलर देखने को मिलेगा। वॉशिंगटन डीसी इसकी आप लोगों को क्या देखने को मिल जाएगी? कैपिटल यानी कि राजधानी। तो इस तरह से आप देखिए जून महीने की आपकी जो भी घटनाएं थी उनसे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं उन पर हम लोगों ने विस्तार से चर्चा कर ली है। चलिए, तो आप लोग पढ़ते रहिए, कुछ सवाल हो सुझाव हो तो आप लोग दे सकते हैं। अगली क्लास में हम लोग जुलाई महीने की जो भी घटनाएं रही हैं उन पर एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। ठीक है।